अब केंद्रीय सरकार प्रत्येक सरकारी शिक्षक की कुंडली करेगी तैयार, जाने क्या क्या देनी होगी जानकारी। जी हाँ दोस्तों, अब केंद्रीय सरकार प्रत्येक शिक्षक की कुंडली तैयार करने जा रही है। कुंडली तैयार करने का मतलब है कि उसका बायोडाटा अब ऑनलाइन हो जाएगा। उसमें क्या क्या जानकारी मांगी जाएगी क्या क्या भरनी है और कहाँ भरनी है, सभी बातों की जानकारी करेंगे आज के इस वीडियो में। नमस्कार साथियों, मेरा नाम है मोतीलाल कनौजिया और आप देख रहे हैं Royal Teacher. चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं आज का हमारा वीडियो और जानते हैं कि केंद्रीय सरकार जो सरकारी शिक्षकों से उनकी कुंडली तैयार करी है, यानी उनका बायोडाटा मांग रही है, वो क्या-क्या जानकारी हमें उपलब्ध करवानी होगी। उससे पहले दोस्तों, आप सभी से रिक्वेस्ट की अगर आपने हमारा चैनल पहले से सब्सक्राइब कर दिया है तो आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को जरूर लाइक और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को दबाना न भूलें। इससे मोस्टली बेनिफिट आपको यह रहेगा कि आगे आने वाले हर एजुकेशन संबंधी न्यूज़ आप तक सबसे पहले आपके मोबाइल में पहुँच जाएगी। चलिए दोस्तों, बात करते हैं सरकारी शिक्षक की कुंडली के बारे में, यानी उनके बायोडाटा के बारे में कि केंद्रीय सरकार क्या-क्या जानकारी उनसे लेगी और कौन से पोर्टल पर लेगी। तो दोस्तों, वीडियो में अंत तक जरूर बने रहिए। दिखाते हैं अखबार की एक कटिंग आपको। ये देखिए दोस्तों, ये है अखबार की कटिंग। नियम, पूरे देश के शिक्षक ऑनलाइन करेंगे स्व मूल्यांकन। शिक्षक की शैक्षणिक योग्यता, प्रशिक्षण, कार्यशैली और सुझाव मंगवाए। केंद्र सरकार प्रत्येक सरकारी शिक्षक की कुंडली तैयार करेगी। जी हाँ दोस्तों, आपको पूरी खबर पढ़ के बता देता हूँ कि इसमें अंदर क्या-क्या सूचनाएँ आपको भरनी है और किस प्रकार आपको स्व मूल्यांकन करना है। तो देखिए दोस्तों, मानव संसाधन विकास मंत्रालय नई दिल्ली की ओर से पूरे देश में एक से आठ तक के सरकारी स्कूलों की कुंडली तैयार की जाएगी। इसके लिए एक निर्धारित ऑनलाइन प्रपत्र तैयार कर राज्य सरकार को भिजवाया गया है। राज्य परियोजना निदेशक डॉक्टर नरेंद्र कुमार गुप्ता ने समग्र शिक्षा अभियान के परियोजना समन्वयक को आदेश जारी किया है। वार्षिक कार्य योजना में शिक्षक मूल्यांकन की प्रक्रिया फिर से शुरू की जाएगी। इसके लिए राज्य सरकार की ओर से सभी प्राथमिक और उच्च प्राथमिक स्कूलों में कक्षा एक से आठ तक के बच्चों को अध्यापन कराने वाले शिक्षकों और संस्था प्रधानों के कार्यों का स्व मूल्यांकन किया जाएगा। इस स्व मूल्यांकन यानी स्वयं मूल्यांकन करना, स्व मूल्यांकन का मुख्य उद्देश्य शिक्षकों को पढ़ाई कराने के दौरान आने वाली कठिनाइयों और चुनौतियों के आकलन किया जाएगा। शिक्षक प्रशिक्षकों का डेटाबेस तैयार किया जाएगा। इसके लिए विशेष गाइडलाइन तैयार कर राज्य सरकार को भेजी गई है। परियोजना समन्वयक को गाइडलाइन के अनुसार shaladarpan पोर्टल के आधार पर मूल्यांकन ऑफलाइन और ऑनलाइन भरा जाएगा। तो दोस्तों यहाँ एक बात आ गई है आपके सामने कि ये जो जो सरकारी शिक्षक की कुंडली तैयार होगी वो shaladarpan के आधार पर मूल्यांकन किया जाएगा, वो ऑफलाइन और ऑनलाइन भरा जाएगा। तो दोस्तों यहाँ एक बात बता देना चाहता हूँ कि इसमें टेफ फॉर्म भी शामिल है, यानी जो कुछ दिन पूर्व टेफ की एक सूचना आई थी जो मैंने आपको दे दी थी कि shaladarpan पर जल्दी वो टैब ओपन होगा, तो दोस्तों ये जल्द ही ओपन होगा, तो उसके बारे में भी मैं वीडियो बनाकर आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और वो वीडियो आप तक पहुंच जाए, इसलिए आप अपने पास आने वाले बेल आइकन को दबा दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हर सूचना आप तक पहुंच जाए। तो दोस्तों आगे बात करते हैं कि ये सूचनाएं भरनी होगी, क्या-क्या सूचना है इसके अंदर जो शिक्षकों को उपलब्ध करवानी होगी। शिक्षकों को अपनी शैक्षणिक योग्यता, शैक्षणिक योग्यता बोले तो आपको दसवीं, बारहवीं, ग्रेजुएशन, एमए, एमकॉम जो भी आपने किया है वो, एम्प्लॉय आईडी आप सभी जानते हैं, एसआई नंबर, एनआईवीसी आईडी और अन्य व्यक्तिगत सूचनाएं भरनी होगी। शिक्षक और संस्था प्रधान की ओर से विगत छः माह की औसत उपस्थिति और शैक्षणिक गैर शैक्षणिक कार्य के लिए विभाग में प्रतिनियुक्ति पर रहे, यानी विगत यानी पिछले छः माह की औसत उपस्थिति आपको दर्ज करनी है और साथ ही शैक्षणिक और गैर शैक्षणिक कार्य के लिए अगर विभाग में प्रतिनियुक्ति पर रहे हैं आप तो उसकी भी सूचना आपको देनी होगी। कुल दिवसों की संख्या भरनी होगी, कितने दिन आप प्रतिनियुक्ति पर रहे, इसे संस्था प्रधान और पीओ पुष्टि करेगा। शिक्षक को ब्लॉक, जिला, राज्य और राष्ट्रीय स्तरीय पुरस्कार मिला है तो उसका भौतिक विकास में योगदान, सह शैक्षिक गतिविधियों का संचालन और योगदान का संपूर्ण ब्यौरा देना होगा। अगर आपको किसी भी तरह का पुरस्कार मिला है तो उसको वो वहाँ मेंशन करना होगा कि हमें इस स्तर का पुरस्कार मिला है और ये पुरस्कार क्यों मिला है, आपकी क्या सह शैक्षिक गतिविधि रही है, वो भी वहाँ मेंशन होगा। इसके साथ साथ दोस्तों शिक्षकों ने अभी तक किस किस प्रकार के प्रशिक्षण प्राप्त किए हैं, एक दिवसीय या तीन दिवसीय या दस दिवसीय आवासीय प्रशिक्षण, गैर आवासीय प्रशिक्षण, जो भी आपने प्रशिक्षण प्राप्त किए हैं उनका वहाँ मेंशन होगा। उन प्रशिक्षणों के स्तर, अनुभव और रिजल्ट भी देने होंगे। विभागीय पाठ्यक्रम और पुस्तकों के प्रशिक्षण कार्यक्रम, प्रशासनिक कार्यशैली के संबंध में अपनी राय, सुझाव और बात स्पष्ट लिखना होगा। अब इस प्रकार करना है आपको स्व मूल्यांकन। इस तय इसे तय होगी कुंडली, यानी आपका डेटाबेस पूरा तैयार होगा। किस प्रकार मूल्यांकन करेंगे तो शिक्षक मूल्यांकन प्रपत्र यानी टेफ फॉर्म में प्रत्येक छह माह में शिक्षक समय भरेगा। हर छह महीने में शिक्षक को समय भरना है। shaladarpan पर वो आएगा पोर्टल दोस्तों, जल्दी उपलब्ध करवा दिया जाएगा।
मानव संसाधन विकास मंत्रालय की ओर से वार्षिक कार्य योजना तैयार की जाएगी। शिक्षक मूल्यांकन में एक से आठ, यानी कक्षा एक से आठ तक जो भी शिक्षक है, उनको भरना अनिवार्य होगा। तो ऐसा नहीं भी कोई भी शिक्षक इससे वंचित रहे। तो दोस्तों, मैंने आपको सूचना दे दी है, कक्षा एक से आठ तक जो भी शिक्षक अध्यापन करवा रहे हैं, पढ़ा रहे हैं, उन सभी को टैप फॉर्म भरना आवश्यक है। टैप फॉर्म भरने से संबंधित जो भी जानकारी थी, आवश्यक दिशा निर्देश थे, दोस्तों मैंने पहले वीडियो में मैं बता चुका हूं। अगर आपको दिशा निर्देश जानने हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उस वीडियो का लिंक आपको मिल जाएगा, जहां आप देख सकेंगे आवश्यक कि टैप फॉर्म भरने के लिए जो दिशा निर्देश है वो क्या क्या है। शिक्षक मूल्यांकन प्रपत्र शिक्षकों, संस्था प्रधानों की ओर से स्कूल शिक्षक लॉगिन से समग्र शिक्षा इंटीग्रेटेड पोर्टल पर शिक्षक स्वयं भरेंगे, यानी shaladarpan पोर्टल पर स्कूल लॉगिन से आपको भरना होगा। शिक्षक मूल्यांकन प्रपत्र पहला जनवरी से जून होगा, ये भी मैंने आपको सूचना दे दी थी पहले ही। पहला जो प्रपत्र होगा छह माही, वो जनवरी से जून तक होगा, इसमें पंद्रह सितंबर तक भरना अनिवार्य होगा। वहीं दूसरा प्रपत्र जुलाई से दिसंबर तक होगा, इसे इकतीस जनवरी तक भरना अनिवार्य किया गया है। ये दोस्तों यहाँ एक मैं बात बता देता हूँ कि आप कहोगे पंद्रह सितंबर तो डेट निकल चुकी है। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह सितंबर निकल चुकी है, लेकिन टैप फॉर्म अब स्टार्ट होगा। जिन शिक्षकों और संस्था प्रधानों ने निर्धारित समय में वेब पोर्टल पर प्रपत्र नहीं भरेंगे, उनके अगले माह का वेतन नहीं दिया जाएगा। लगातार प्रपत्र नहीं भरने वाले शिक्षकों की पदोन्नति और वेतन वृद्धि भी रुकेगी। शिक्षक मूल्यांकन प्रपत्र भरने के बाद नियंत्रण अधिकारी की ओर से टिप्पणी किए जाने के बाद उसकी प्रिंट आउट आपको लेनी होगी और लेकर आपके पास रखनी होगी रिकॉर्ड के रूप में। इस प्रिंट का रिकॉर्ड शिक्षक अपने पास रखेगा। मूल्यांकन प्रपत्र पर पीओ को टिप्पणी का अधिकार दिया जाएगा, जो स्कूल पीओ के अंतर्गत नहीं आती है उसके संबंधित प्रधानाचार्य और प्रधाना अध्यापक के पास टिप्पणी का अधिकार रहेगा। तो दोस्तों इस प्रकार प्रत्येक सरकारी शिक्षक की कुंडली होगी तैयार। तो दोस्तों जैसे ही shaladarpan पर टैप फॉर्म भरने के लिए जैसे ही पोर्टल ओपन होगा, अपडेट होगा, तो, तो आपको सूचित कर दिया जाएगा। आपको अगर बेल आइकन दबा रखा है, सब्सक्राइब कर रखा है, तो आपके पास अब ऑटोमेटिकली की सूचना पहुंच जाएगी। अगर आप चाहते हैं टैप फॉर्म भरने संबंधी दिशा निर्देश जानने हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक लिंक मिलेगा, जिसके जरिए आप टैप फॉर्म भरने संबंधी दिशा निर्देश जान पाओगे। धन्यवाद दोस्तों, वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को दबाना न भूलें।